नमस्कार प्रिय प्रदेशवासियों, बहुत ही खुशी की बात है कि राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की आगामी जयंती 2 अक्टूबर के पावन दिन पंचायत राज मंत्रालय भारत सरकार की पहल पर सबकी योजना सबका विकास अभियान का शुभारंभ होने जा रहा है। ग्राम स्वराज महात्मा गांधी का सपना था। गांधी जी के संपूर्ण चिंतन और दर्शन का केंद्र गांव ही रहे। उनका मानना था कि पंचायतों की शक्ति जितनी अधिक है, लोगों के लिए उतना ही बेहतर है। देश के यशस्वी प्रधानमंत्री श्री Narendra Modi जी के नेतृत्व में हमारी सरकार भी सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास के संकल्प को लेकर आगे बढ़ रही है। ये संकल्प तभी सही मायने में सार्थक होगा जब हर गांव अपने पैरों पर खड़ा हो, अपनी ज़रूरतों का आंकलन स्वयं करे, अपने विकास की योजना भी स्वयं ही बनाए। हम चाहते हैं कि गांव गरीबी मुक्त हो, वहाँ अच्छे स्कूल, अच्छे पंचायत भवन हो, अच्छे सामुदायिक भवन हो, बेहतर स्वास्थ्य सुविधा हो, गांव में हरियाली, साफ सुथरा सफाई हो, वहाँ अच्छी सड़कें, स्ट्रीट लाइट, पीने योग्य पानी, ड्रेनेज, अच्छी स्वास्थ्य सुविधाओं का मजबूत बुनियादी ढांचा होना चाहिए। सबकी योजना सबका विकास अभियान गांव के समावेशी और सहभागी विकास की दिशा में महत्वपूर्ण पहल है। इस अभियान को और प्रभावी बनाने के लिए इसे सतत विकास लक्ष्यों के साथ जोड़ा गया है, जिससे हमारे गांव का विकास वैश्विक मानकों के अनुरूप हो सके। गांव के बेहतर विकास के लिए जरूरी है कि वहां की आवश्यकताओं को ध्यान में रखते हुए ग्रामवासियों की भागीदारी से पंचायत विकास योजना बनाई जाए। इस वर्ष भी ग्राम पंचायतों की वार्षिक योजना तैयार करने के लिए राष्ट्रव्यापी अभियान के अंतर्गत 2 अक्टूबर को ग्राम सभाओं का आयोजन किया जाएगा। मेरी राजनीतिक यात्रा की शुरुआत एक सरपंच के रूप में हुई थी। मैंने खुद देखा और अनुभव भी किया कि हमारे गांव में कितनी अपार संभावना है। हमारे देश की आत्मा हमारे गांव में बसती है और इन गांव का विकास ही हमारे राष्ट्र के विकास की कुंजी है।
मैं आप सभी से आग्रह करता हूं कि ग्राम सभाओं में अपनी उपस्थिति सुनिश्चित करें और अपने विचार रखें, वहाँ की समस्याओं को बताएं। आपकी सक्रिय भागीदारी से ही हम राजस्थान को विकास के नए आयाम दे सकते हैं और विकसित भारत के सपने को साकार कर सकते हैं। आइए हम सब मिलकर अपने गांव को विकसित और समृद्ध बनाएं तथा विकसित भारत के लिए विकसित पंचायत के लक्ष्य को साकार करने में अपना योगदान दें। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय राजस्थान। नमस्कार।